हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको verbena के प्लांट dikha rahi hun। Verbena एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है और इसे आप सर्दियों में अवश्य लगाएं। बहुत ज़्यादा ही ये फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। इसे आप hanging basket में भी लगा सकते हैं और कई colour variety में ये प्लांट मिलते हैं। मैं इसे जनवरी में लेके आई थी। ये पॉलीथीन बैग में मुझे मिला था और इसमें एक एक फूल खिले हुए थे। बहुत colour variety में इसके प्लांट थे, तो मैं भी चार पांच इसको लेके आई और मैंने इसे जब पॉट में लगाया तो उसके लिए वेल्डन मिट्टी तैयार करी, जिसमें एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा इसमें खाद और एक में दस परसेंट मैंने इसमें मिलाई थी धान की भूसी और एक मैं इसमें मिलाती हूँ नीम की खली। नीम की खली और मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र मैंने पाउडर बनाकर उसमें डाला था। इस ढंग से इसमें मिट्टी तैयार करी। फंगीसाइड के लिए हमेशा मैं नीम की खली का ही इस्तेमाल करती हूँ, तो वो मैं इसमें ज़रूर मिलाती हूँ और धान की भूसी भी मैं मॉइस्चर के लिए लेती हूँ और ये कोकोपीट से ये सस्ती पड़ती है धान की भूसी और मिट्टी भी उससे हल्की हो जाती है। सैंड मैं कम मिलाती हूँ क्योंकि मेरे वहाँ की मिट्टी रेतीली है, तो मुझे सैंड की आवश्यकता नहीं होती है। किसी किसी प्लांट में मुझे मिलाना पड़ता है। तो ये देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। इस ढंग से मैंने इसकी मिट्टी तैयार करी और ये जब भी आप इसे लगाएं तो इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर सुबह से शाम तक धूप आती हो। कम से कम चार पाँच घंटे की धूप तो इस प्लांट को मिले। जितनी तेज़ धूप में ये प्लांट रहेगा उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। ये सन लविंग प्लांट है। पहले मैंने इसे ऐसी जगह पर रखा था जहाँ इसको हल्की सी धूप मिल रही थी, तो इसने फ्लावरिंग बहुत देर में शुरू करी और ये एक दुक्का फ्लावर आ रहे थे, पर प्लांट देखने में भी अच्छा नहीं लग रहा था। मैंने इसे धूप में शिफ्ट कर दिया और तब से देखिए इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है, मेरे पूरा गमला भरा हुआ है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। जनवरी से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई थी और ये मार्च का महीना चल रहा है और अभी तक इसमें जो फ्लावर खिले हुए थे वो अभी भी खिले हुए हैं। अब थोड़ा-थोड़ा सा ये तेज़ धूप होने लगी है तो उससे मुरझाने लगे हैं ये और बीज बनाने लगे हैं, और नहीं तो इसके फूल अभी तक नहीं सूखे थे और ये काफ़ी लंबे समय तक बंच में बने रहते हैं। बंच में ही ये फ्लावरिंग करते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। इन्हें कटिंग से लगाना भी बहुत ही आसान है। मेरी एक तो स्टेम टूट गई थी तो मैंने इसे दूसरे गमले में शिफ्ट कर दिया तो वहाँ इसकी कटिंग लग गई। तो कटिंग से भी आप लगा सकते हैं, परंतु इसके लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसकी टहनियाँ बहुत झाड़ीनुमा प्लांट होता है छोटा सा, और बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। ये देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। verbena को जब भी आप लगाएं इसे छोटे पॉट की आवश्यकता होती है, बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने इसे नौ इंची पॉट में लगाया हुआ है और देखिए कितनी ज़्यादा ये इस समय फ्लावरिंग कर रहा है। पानी की जहाँ तक बात करें दोस्तों, पानी इस प्लांट को दें आप, मॉइस्चर बना के रखें, ओवर वाटरिंग ना करें। अब आजकल धूप तेज़ होने लगी है तो पानी का भी विशेष ध्यान रखें। देखें पानी इसमें रोज़ ही देना पड़ रहा है और मैं इसे शाम के समय रोज़ पानी दे रही हूँ, हल्का पानी दे देती हूँ। देखती हूँ मिट्टी सूख गई है। बहुत तेज़ धूप में ये प्लांट रखे हुए हैं तो मिट्टी रोज़ सूख जाती है इसकी। और ड्रेनेज काफ़ी अच्छा है तो सारा पानी बाहर ही निकल जाता है, तो ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें। और अगर इसमें ड्रेनेज अच्छा नहीं है, पानी इसमें स्टोर हो जाएगा तो ये बहुत जल्दी इसकी जो स्टैम्प होती है वो गल जाती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए जिससे जो भी ओवर वाटरिंग भी हो तो वो बाहर निकल जाए। पानी की अधिकता से ही प्लांट मरते हैं। और देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। इस ढंग से मैंने इसमें इसकी केयर की है तो ये मेरे वहाँ बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। देखिए इसमें देखिए रेड रंग लग रहा है आपको, पर्पल दिखाई दे रहा है। तो इसमें बहुत सारी कटिंग मैंने लगा दी थी तो हो गई हैं, परंतु इसमें कटिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह रुपये का ये प्लांट मिलता है और आप लाकर लगा सकते हैं। कटिंग को डेवलप होने में टाइम लग जाता है, तब तक इसका सीज़न निकल जाएगा। तो इसे आप ऐसे ही लगाएं। देखिए, और मनचाही कलर आप ला सकते हैं। इसे hanging basket में अगर लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा। इसके लिए गमला ऐसा लें जिससे कि वो ज़्यादा फैले मुँह का गमला हो, तो ये पूरे गमले को कवर कर लेता है। और इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में मैं इसको आजकल दे रही हूँ। मैंने बीच में इसे जब ज़्यादा ठंड थी तो इसे मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र दिया था और अब मैंने इसे गोबर की जो खाद है घोल कर इसमें दे दी है, क्योंकि इसमें गुड़ाई के लायक जगह नहीं बचती है। तो इसमें आप मिट्टी भी आप नहीं डाल सकते हैं, प्लांट टूट जाएगा। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र आप इसको दें, जो गोबर की खाद या पत्तियों की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसको आप देंगे तो ये इसमें लिक्विड फॉर्म में देंगे तो बहुत जल्दी इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग ये करने लग जाता है। तो ये अभी काफ़ी लंबे समय तक अभी मेरे प्लांट नहीं सूखे हुए हैं और देखिए कुछ कुछ बीज बनाने लगे हैं, तो मैं इनको हटा दूँगी, नहीं तो एकदम बहुत तेज़ी से ये बीज बनाने लगते हैं और एकदम बीज सारा सारे जो फूल हैं वो बीज बनाने में लग जाएंगे। तो जो बीज बना रहे हैं उनको मैं कट कर दूंगी। इसके बारीक बारीक से बीज बिल्कुल ब्लैक रंग के बीज ये बना रहा है और मैं आपको दिखाऊंगी बाद में जब ये पूरा सूख जाएगा तो इसके बीज मैं निकाल कर रख लूँगी। और verbena को आप बीज से ग्रो कर सकते हैं, बहुत आसानी से इसके बीज बन जाते हैं। लो मेंटेनेंस प्लांट है और आप इसे अपने गार्डन में अवश्य ऐड करें। देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। मेरे वहाँ इतनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो रही है, पूरा प्लांट Phoolon Se bhara हुआ है, तो बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए इस ढंग से इसकी केयर करें और इसे धूप में ज़्यादा रखें। सन लविंग प्लांट है, धूप में जितनी देर धूप में रहेंगे तो एकदम एकाएक आपका प्लांट नहीं मरेगा। और पानी का विशेष ध्यान रखें तो ये आपका लंबे समय तक ये प्लांट चलेगा। सूखे हुए फूलों को आप कट करते रहें तो नीचे से नई नई ब्रांच आएगी, तो ये अप्रैल मई तक आपके वहाँ टिका रहेगा। और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है इस समय। देखिए पूरे Phoolon Se bhara हुआ है, कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं आपको अपने और भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट दिखा सकूँ। मेरे वहाँ क्लांचो भी इस समय बहुत ज़्यादा खिल रही है और गजीनिया तो इतनी ज़्यादा खिल रही है, बहुत ज़्यादा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। Thank you.